हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। कभी भी आपको अपने पीरियड के कलर को इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपकी पीरियड का कलर आपके आने वाले खतरे के बारे में आपको पहले ही बता देती है। सो, अगर आपकी period dark brown, black, pink, red, yellow, green या ग्रे कलर की आ रही है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपके पीरियड आपको क्या कहना चाह रही है। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर ले, क्योंकि यहाँ मैं आपके लिए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके पीरियड का पहला दिन या आखिरी दिन चल रहा है और इस दौरान आपकी पीरियड ब्लीडिंग black या brown आ रही है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि होता क्या है कि जब आपकी पिछली पीरियड खुलकर नहीं आती है तो पिछली पीरियड का जो ब्लड होता है वो आपके यूट्रस में जमा हो जाता है और जब आपकी नेक्स्ट पीरियड आती है तो ये black या brown bleeding बनकर बाहर आ जाती है। ठीक इसी तरह से अगर आपकी पीरियड का आखिरी दिन चल रहा है तो जब आपकी पीरियड ख़त्म होने वाली होती है तो आपकी पीरियड ब्लीडिंग स्लो हो जाती है, धीमा हो जाती है। और जब आपकी ब्लीडिंग स्लो होती है तो ये ब्लीडिंग ऑक्सीजन के साथ आसानी से रिएक्ट कर जाता है, ऑक्सीडाइज कर जाता है, जिसके वजह से उसका रंग डार्क brown या black हो जाता है। इसके अलावा अगर आपकी पीरियड दो महीने या तीन महीने पे आई है तो इस सिचुएशन में भी आपकी पीरियड का कलर डार्क brown या black हो सकती है, क्योंकि होता क्या है कि जब आपकी पीरियड लंबी टाइम तक नहीं आती है तो आपके यूट्रस में ब्लड जमा होते होते वो डार्क रंग का हो जाता है। तो इस केस में आपको डार्क brown या black bleeding होने के साथ साथ clotting भी हो सकती है। लेकिन अगर clotting का साइज एक क्वार्टर साइज से ज़्यादा होता है तो ये किसी दूसरे प्रॉब्लम की तरफ भी इशारा कर सकता है। आपको पॉलिप्स हो सकती है, फाइब्रॉइड हो सकता है या एंडोमेट्रोसिस जैसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो अगर आपकी पीरियड तीन महीने के बाद आई है, डार्क brown या black कलर की पीरियड हो रही है, साथ ही उसमें clotting भी बड़े बड़े आपको नजर आ रहे हैं, तो आपको इस बारे में अपने डॉक्टर से ज़रूर बताना चाहिए। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही थी और आपको पीरियड मिस होने के बाद या पीरियड मिस होने के पहले हल्की हल्की brown या हल्की पिंक कलर की ब्लीडिंग आपको एक या दो दिन दिखाई दी है तो इसका साफ मतलब है कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, क्योंकि ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग है और इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग प्रेग्नेंट होने के बाद ही महिला को महसूस होती है। और अगर आप पहले से ही प्रेग्नेंट हैं और आपको प्रेगनेंसी के दौरान डार्क brown, black या पिंक कलर की ब्लीडिंग पेन के साथ हो रही है तो इसका साफ मतलब है कि आपका मिसकैरेज होने वाला है। इस सिचुएशन में आपको अलर्ट हो जाने की ज़रूरत है और इस बारे में आपको अपने डॉक्टर को जल्दी से जल्दी बताने की कोशिश करना है ताकि आपका मिसकैरेज ना हो सके। अगर आपकी पीरियड इरेगुलर है, पीरियड टाइम पर नहीं आती है, हमेशा आपकी पीरियड दो महीने या तीन महीने पर आती है, जब भी आपकी पीरियड आती है तो पीरियड में काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग आता है, आपको पेन भी काफ़ी ज़्यादा होता है और आपकी पीरियड सात दिनों से ज़्यादा दिनों तक रहती है और आपकी पीरियड का कलर black या brown हमेशा रहता है, साथ ही उसमें clotting भी आपको दिखाई देती है, तो इसका साफ मतलब है कि आपके यूट्रस में कोई ना कोई प्रॉब्लम हो गई है। आपको फाइब्रॉइड हो सकता है, आपको पॉलिप्स हो सकती है, आपको एंडोमेट्रोसिस या पीसीओडी जैसी प्रॉब्लम हो सकती है और आपको इसे कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना है। इस बारे में आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना है। वैसे मैं आपको कुछ घरेलू उपाय भी आगे बताने वाला हूँ जिससे आप अपनी इस प्रॉब्लम को आसानी से ठीक कर सकते हैं। अगर आप इसे आज ठीक नहीं करते हैं तो आपको बाद में प्रेग्नेंट होने में भी काफ़ी दिक्कत आ सकती है। इसके अलावा अगर महीने के बीच में हमेशा आपको लाइट पिंक कलर की स्पॉटिंग दिखाई पड़ती है तो इसका साफ मतलब है कि आपके शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी हो गई है। एस्ट्रोजन हार्मोन ही आपके यूटेराइन लाइनिंग को तैयार करता है, जिसकी वजह से आपकी पीरियड टाइम पर आ पाती है। अगर आपके शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी आ जाती है तो आपको बाद में प्रेग्नेंट होने में भी टाइम लग सकता है। इसीलिए आपको इस सिचुएशन में सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। अगर आपकी पीरियड ब्राइट रेड कलर की आ रही है तो ये बिल्कुल नॉर्मल है, आप बिल्कुल हेल्दी हैं। अगर आपको ग्रे, ग्रीन या ऑरेंज कलर की ब्लीडिंग या डिस्चार्ज हो रही है तो इसका साफ मतलब है कि आपको इन्फेक्शन हो गया है। इस केस में भी आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे अपने पीरियड के इन सारे प्रॉब्लम को आसानी से कुछ घरेलू उपाय अपनाकर ठीक कर सकते हैं। अगर आपकी पीरियड टाइम पर नहीं आती है, पीरियड इरेगुलर है, period me dark brown या ब्लैक कलर की ब्लीडिंग आती है, या आपको पीरियड की किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करना होगा। आप कितने बजे सोते हैं, कितने बजे उठते हैं, कब खाते हैं, ये सारी चीज़ों को आपको बिल्कुल चेंज करना होगा, बिल्कुल आपको टाइम पर करना होगा। नंबर टू, आपको अपने डाइट में चेंजेस करने हैं। आपको हरे फल, सब्जियां और ड्राई फ्रूट्स का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। नंबर थ्री, आपको एक्सरसाइजेस और योगा करना है। हर रोज़ कम से कम आपको 30 मिनट यानी कि आधे घंटे तक योगा और एक्सरसाइजेस जरूर करना है। कुछ ऐसे योगासन और एक्सरसाइजेस हैं जो खासकर महिला के पीरियड की सभी तरह के प्रॉब्लम को ठीक करने में मदद करती है। आपको हर रोज़ सूर्य नमस्कार, प्राणायाम, कीगल एक्सरसाइजेस, तितली आसन, रनिंग, जंपिंग, रोपिंग और स्ट्रेचिंग जैसे एक्सरसाइजेस हर रोज़ कम से कम 30 मिनट तक जरूर करना है। ये आपके पीरियड के सभी प्रॉब्लम को ठीक करने में मदद करेगा। इसके अलावा आपको हर रोज़ ashwagandha और Shatavari का इस्तेमाल करना है। ashwagandha और Shatavari महिला के लगभग सभी तरह के प्रॉब्लम को ठीक करने में मदद करता है। ये पीरियड को रेगुलेट करता है, साथ ही period me black या brown कलर की ब्लीडिंग आने की प्रॉब्लम को भी ashwagandha और Shatavari आसानी से ठीक कर देता है। तो आपको करना क्या है कि ऑनलाइन आपको किसी भी स्टोर से ashwagandha और Shatavari के पाउडर को परचेस कर लेना है। वैसे मैंने ashwagandha और Shatavari के पाउडर का परचेस लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। इसे खरीदने के बाद आपको करना क्या है कि रात में सोने से पहले दूध में आपको दो छोटे-छोटे चम्मच ashwagandha और Shatavari का दूध में मिला लेना है और इसे आपको पी लेना है। इससे आपकी पीरियड की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। इसे आपको रेगुलर बेसिस पे ज़रूर पीना है। इसके अलावा अगर आपको इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है तो आपको रात में सोने से पहले एक गिलास पानी लेना है और उसमें आपको दो बड़े चम्मच अजवाइन डाल देना है और उसे आपको रात भर ढककर छोड़ देना है। सुबह होने के बाद उस पानी को छान कर आपको पी लेना है। ये आपके इन्फेक्शन के प्रॉब्लम को दूर करेगा, साथ ही ये आपके इनफर्टिलिटी के प्रॉब्लम को भी दूर करने में मदद करेगा।
सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास रही होगी। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है नीचे आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी तरह खास वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Sehat Rahat चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं।